क्या आपको सुजाक की समस्या है? यह एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होती है और सुजाक के बारे में तो आप समझ ही रहे होंगे। इसको आप बिल्कुल दवा के माध्यम से सही कर सकते हैं और इन दवाओं को मार्केट से लाकर घर पर आप बना सकते हैं, क्योंकि जिनको सुजाक की समस्या हो जाती है वो अक्सर डॉक्टर को ढूंढना शुरू कर देते हैं कि हमें अब ये बीमारी हो गई है तो कौन से डॉक्टर को दिखाना चाहिए। आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। यदि आपके शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी महसूस होने लगी है, थकावट महसूस होने लगी है, पूरे दिन आपका शरीर हमेशा गिरा गिरा महसूस होता है, आपके कमर में दर्द की समस्या होती है और मूत्र मार्ग से हल्का पीला जैसा, सफेद या फिर मवाद जैसा जो पदार्थ है वो निकलता रहता है, तो ये आपको सुजाक की समस्या हो सकती है। और इस वीडियो में साथ में आप जानेंगे कि सुजाक बीमारी के कौन-कौन से लक्षण होते हैं, आपको डॉक्टर से कब दिखाना चाहिए, साथ में इसका कौन-कौन से हम बचाव कर सकते हैं और कौन सी आयुर्वेदिक दवाओं के इस्तेमाल से इस बीमारी को हम जड़ से खत्म कर सकते हैं। बेसिकली जो सुजाक होती है इसको गोनोरिया के नाम से हम जानते हैं। यह एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो कि निसेरिया गोनोरिया नाम के एक जो बैक्टीरिया होता है उसकी वजह से, यौन संपर्क की वजह से यह फैलता है और यह हमारे जो स्त्री और पुरुष दोनों को बराबर रूप से प्रभावित करता है। और गोनोरिया से मूत्र मार्ग, मलाशय और गला सबसे अधिक प्रभावित होता है और इससे संक्रमित जो माताएं हैं उनसे पैदा होने वाले बच्चों को प्रसव के दौरान यह उनको भी संक्रमित कर सकता है। और नवजात शिशुओं को जो गोनोरिया की समस्या है वो उनकी आंखों को बहुत ज्यादा प्रभावित करती है। तो आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए आज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और यदि आपको या आपके पड़ोस में या आपके किसी दोस्त को इस टाइप की समस्या है तो इस वीडियो को उसके पास तक जरूर शेयर करिएगा। यदि हम इसके लक्षणों की बात करें, बेसिकली जो गोनोरिया के जो लक्षण होते हैं वो इतने हल्के भी हो सकते हैं कि आपको उनका पता भी ना चले। और कभी-कभी जो गोनोरिया के जो लक्षण होते हैं लोग इन्हें अन्य लक्षणों के साथ मिला लेते हैं, जिससे हमें पता नहीं चल पाते कि आपको गोनोरिया का संक्रमण हो चुका है। बेसिकली यदि गोनोरिया का अगर संक्रमण हुआ है तो एक सप्ताह के अंदर ही इसके सिम्टम्स आपको दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। यदि महिलाओं के हम सिम्टम्स की बात करें तो इसमें बुखार आने की समस्या होती है और पेट में तकलीफ भी हो सकती है यदि आपका जो संक्रमण है वो फैलोपियन ट्यूब तक और पेट तक अगर फैल जाता है। सामान्य रूप से जो मासिक धर्म होता है उसमें अत्यधिक मात्रा में स्राव होता है, आपको अत्यधिक नॉर्मल से ज्यादा पेशाब आएगा, आपकी योनि से एक दुर्गंध युक्त स्राव होगा, साथ में योनि से जो ये पीले रंग का जो स्राव होता है ये भी होता है और सेक्स के दौरान अत्यधिक दर्द महसूस होता है। तो ये गोनोरिया के जो सिम्टम्स है ये महिलाओं के अंदर दिखाई देते हैं। यदि हम पुरुषों के सिम्टम्स की बात करें तो उसमें सामान्य से ज्यादा आपको पेशाब आएगा, बार-बार पेशाब दर्द के साथ और जलन के साथ आ सकता है। साथ में लिंग से सफेद रंग का एक पीले रंग का जो पस जैसा मवाद जैसा जो पदार्थ है वो भी निकलना शुरू हो जाता है। साथ में गले में खराश की समस्या हो सकती है, अंडकोशों में सूजन और दर्द की समस्या भी हो सकती है। तो ये जो सारे लक्षण हैं ये महिला और पुरुष में हमें दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। यदि हम बात करें कि हमको डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए, यदि ऊपर बताए गए जो लक्षण हैं इनमें से कोई भी लक्षण हमको दिखाई देने शुरू हो जाते हैं, या फिर पेशाब करते समय बहुत ज्यादा जलन महसूस होती है, दर्द महसूस होता है, लिंग से या योनि मार्ग से या फिर मलाशय से किसी तरह का मवाद जैसा स्राव अगर निकलना शुरू हो जाता है तो हमें डॉक्टर से दिखाने की तुरंत जरूरत है। और यदि हम कारण के बारे में बात करें, जो गोनोरिया होता है ये नीसेरिया गोनोरिया नाम के जो बैक्टीरिया की वजह से होता है और ये गर्म और नम सतह पर बहुत तेजी से बढ़ता है। इसका जो संक्रमण है हमारे जननांगों पर, मुंह पर, गले में, आंखों पर और मलाशय की जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है वहां पर यह तेजी से विकसित होता है। साथ में जो लिंग है, योनि है, गुदा है, मुख सहित जो यौन संपर्क हैं उनके द्वारा जो गोनोरिया का संक्रमण है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में बहुत तेजी से फैलता है। यदि हम इसके बचाव के बारे में बात करें, इंटरकोर्स के दौरान हमेशा कॉन्डम का इस्तेमाल करना चाहिए। संक्रमित व्यक्ति से यौन संबंध बिल्कुल ना बनाएं। जो गोनोरिया से पीड़ित व्यक्ति है उनके साथ संभोग ना करें। ओरल सेक्स करने से बचें और यौन गतिविधियों के दौरान ईमानदारी से बातें करें और यौन साझेदारों की जो संख्या है उसको सीमित रखें। अपने पार्टनर का भी जो टेस्ट कराएं, साथ में अपने खुद का भी टेस्ट जरूर से कराइएगा। लेकिन इसकी रोकथाम को किया जा सकता है, इसलिए जो सेक्स के दौरान आपको अतिरिक्त प्रोटेक्शन लेने की जरूरत है, जिसकी वजह से इसके संक्रमण को फैलने से काफी हद तक रोका जा सकता है। यदि हम इसके कॉम्प्लिकेशन की बात करें कि गोनोरिया की यदि आपको समस्या हो जाती है तो कौन-कौन से कॉम्प्लिकेशन आपको दिखाई दे सकते हैं। महिला और पुरुष में दोनों में बांझपन की समस्या आ सकती है। पीआईडी पेल्विक इंफ्लेमेटरी डिजीज की समस्या महिलाओं में हो सकती है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी की समस्या इसी का एक कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। और एपिडाइडाइमाइटिस, जिसकी वजह से एपिडिडिमिस में सूजन हो जाती है और जो कि अंडकोशों में भी सूजन का एक कारण बनती है। यदि हम इसके उपचार के बारे में बात करें कि आयुर्वेद में कई तरह की जड़ी बूटियां उपलब्ध होती हैं, जैसे कि सहजन है, कतीरा है, आंवला है, गिलो है, नीम है, बेल है। इन जड़ी बूटियों का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। साथ में आयुर्वेदिक प्रिपरेशन बनी बनाई मिल जाती है, जैसे कि नवकारसिक चूर्ण है, करक्यूमिन कैप्सूल है, नीम का कैप्सूल है, गंधक रसायन है। आप इनका इस्तेमाल भी अपने नजदीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह से प्रयोग कर सकते हैं। कैसे इस्तेमाल करना है ये आपको डॉक्टर साहब बता देंगे। और एक इसके लिए आप घरेलू नुस्खा जिसे आप अपने घर पर आसानी से बना सकते हैं, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सूखी गिलोय लेनी है, गोखरू लेना है, शतावरी लेना है और सफेद चंदन पाउडर लेना है। इनको आपको बराबर मात्रा में लेना है, लगभग 100-100 ग्राम की मात्रा आप ले लीजिएगा और इनको कूट पीस कर एक चूर्ण बना लीजिएगा और इस चूर्ण में से आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम खाना खाने के बाद पानी के साथ लेने से जो सुजाक की जो समस्या है मात्र 2-3 दिन के अंदर आपको उसका रिजल्ट दिखाई देना शुरू हो जाएगा। साथ में आपको चाय को बिल्कुल बंद रखना है, पानी का जो सेवन है वो आपको बहुत ज्यादा करना है, बार बार आपको पानी पीते रहना है। विटामिन सी युक्त जो फल होते हैं, विटामिन सी युक्त जो खट्टे फल होते हैं, खट्टे फल, सब्जी इत्यादि का आपको इस्तेमाल करना है। दही का इस्तेमाल आपको ज्यादा करना है। यदि आप इन तरीकों को अपनाओगे और कुछ परहेज अपना रखोगे तो डेफिनेटली इस बीमारी से काफी हद तक बच सकते हैं। तो आज हम बात कर रहे थे गोनोरिया सुजाक के बारे में, तो इसको हम कैसे बचाव कर सकते हैं, क्या क्या इसके फैलने के कारण होते हैं और हमें डॉक्टर से कब दिखाना चाहिए, कौन कौन से इसके लक्षण होते हैं, तो इसके बारे में हमने आज कंप्लीट जानकारी ली है। यदि वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी है और वीडियो में आपने कुछ ना कुछ सीखा है तो प्लीज एक लाइक जरूर दीजिएगा। और यदि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर आज पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाइएगा और ऑल पर क्लिक कीजिएगा, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे, जिससे कि आप हर वीडियो को लाभ ले सकें। तो फिलहाल यहां तक वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक आप सभी को मेरा नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।